Welcome back students. तो लास्ट लेक्चर में हमने how to represent organic compounds के बारे में देखा था। आज एक और फॉर मेथड देखते हैं जिससे हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को बता सकते हैं। पर ये जो है वो मेथड है three dimensional method, three dimensional representation, three dimensional representation of organic molecule, of organic molecule. अब देखो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, ठीक है, तो ऐसा जरूरी नहीं कि बिल्कुल एक ही लाइन में हो, वो थ्री डायमेंशनल भी होते हैं, यानी प्लेन के आगे प्लेन के पीछे उनका पूरा एक स्पेशल अरेंजमेंट होता है, ठीक है। तो उसको हम कैसे, यानी हमें तो पेपर पे बताना है, ठीक है, आप लिखेंगे पेपर पे, आप आंसर पेपर पे लिखोगे, हम सोचेंगे सब कुछ टू डायमेंशनल है, पेपर में देख के रीड करके सोचेंगे। तो how we can represent a three dimensional structure on pen, on by pen on paper. तो उसके लिए एक मेथड डेवलप की गई है जिसको कहते हैं वेज स्ट्रक्चर, जिसको कहते हैं वेज स्ट्रक्चर, ठीक है। जेई के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, जेई एंड नीट के लिए इंपॉर्टेंट है। That is what wedge structure. Wedge structure क्या है? तो ये अगर मैं सिंपल आपको बताऊं, ये मीथेन है तो ये मीथेन हो गया, ठीक है। यहाँ पे ये पूरा जो कार्बन जो है, कार्बन और हाइड्रोजन जो है वो सारे, यानी ये ये जो प्लेन दिख रहा है अपना ब्लैक बोर्ड जो है उसके प्लेन के अंदर है, उसी प्लेन पे है, ना कोई आगे है ना पीछे। अब इसको देखो जरा, मैं दूसरी तरह बता देता हूँ। ये कार्बन हो गया, ठीक है, ये हो गया हाइड्रोजन, ये एक हाइड्रोजन हो गया। अब मैं यहाँ पे इस तरह का एक मेथड करूंगा जिससे ये मैंने बताया इस तरह, एक हाइड्रोजन को, टोटल चार हाइड्रोजन होते हैं, एक हाइड्रोजन को मैं इस तरह बताऊंगा और एक हाइड्रोजन को मैं इस तरह बताऊंगा। तो इसको कहते हैं वेज स्ट्रक्चर। इसको क्या कहते हैं? वेज स्ट्रक्चर। और इसका नाम है dash wedge structure, dash wedge. इसका मतलब होता है इस ये जो बॉन्ड है, that bond is away from, away from the observer. यानी इसका मतलब अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो तो स्क्रीन के पीछे, ये स्क्रीन के पीछे हाइड्रोजन होगा, ठीक है। इसको हम कहते हैं सॉलिड वेज स्ट्रक्चर। इसको हम कहते हैं क्या? सॉलिड वेज स्ट्रक्चर, ठीक है। सॉलिड वेज स्ट्रक्चर का मतलब होता है क्या? Bond towards bond towards observer, यानी ये जो हाइड्रोजन है वो आपके तरफ है, आपकी आंखों में जा रहा है। यानी ये जो ये जो हाइड्रोजन था वो स्क्रीन के पीछे है, ये हाइड्रोजन जो है वो स्क्रीन के आगे यानी आपकी तरफ है, और ये दोनों जो बॉन्ड है, ठीक है, ये दोनों बॉन्ड जो है, ये दोनों bond they are in the plane of paper, in the plane of paper, paper या फिर स्क्रीन, अभी जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, स्क्रीन पे आप ड्रॉ करोगे तो प्लेन के पेपर में होगा। तो ये हम इसी मॉलिक्यूल का थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन हम इस तरह कर सकते हैं। किसी भी मॉलिक्यूल का थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन हम इस तरह कर सकते हैं। सॉलिड वेज स्ट्रक्चर और डैश वेज स्ट्रक्चर, इसको कहते हैं वेज स्ट्रक्चर्स। ठीक है, तो थोड़ा सा एक चलो प्रैक्टिस करते हैं एक क्वेश्चन की। जैसे मैं यहाँ पे आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे देखो ओ एच लिख रहा हूँ, O H, C H two, C H two, C H two, ठीक है, C H two, C H two, C H two, C H, फिर ये होगा सी एच थ्री, फिर फिर से सी एच, फिर फिर से मैंने ब्रैकेट में लिखा सी एच थ्री और बाहर फिर से लिखा मैंने सी एच थ्री। ठीक है, और दूसरा क्वेश्चन है मेरा, ये ए हो गया, ये बी हो गया। बी में हम यहाँ पे लिखेंगे N triple bond C, C H, C triple bond N and O H. अब द क्वेश्चन ये है कि उसको आपको कंडेंस फॉर्मूला में convert in, convert in condense formula and bond line formula, दोनों फॉर्मूला में आपको कन्वर्ट करना है उसको, दोनों फॉर्मूला में आपको कन्वर्ट करना है, इसको कंडेंस फॉर्मूला में कन्वर्ट करना है। तो देखो आपको बता देता हूँ सबसे पहले कंडेंस फॉर्मूला में कैसे होगा, यानी इसका तो कुछ कंडेंस नहीं हो सकता, ये ओ एच होगा। अब यहाँ पे देखो C H two, C H two, C H two कितनी बार है, तो थ्री टाइम्स, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा C H two three times. फिर ये टोटली अलग है, ठीक है, ये क्या हो गया सी एच, सी एच थ्री और सी एच थ्री। अब यहाँ पे ये जो इस ये ब्रैकेट में इस तरह इसलिए लिखा है कि ये सी एच थ्री सिर्फ इस सी एच के साथ अटैच्ड है, तो उसको हम इसी तरह लिख देंगे सी एच और सी एच थ्री। अब जरा ध्यान से देखना, ये सी एच थ्री जो है इसी कार्बन के साथ अटैच है, और ये सी एच थ्री कहाँ पे अटैच है, ये भी इसी कार्बन के साथ अटैच है।
आप कहोगे सर ये कैसे है, क्योंकि आप अभी इसको फर्स्ट टाइम देख रहे हो इसको, इसलिए आपको कंफ्यूजन होगा। तो देखो इसको मैं कंप्लीट फॉर्मूला में कन्वर्ट करके आपको सिखाता हूँ। किसमें? कंप्लीट फॉर्मूला में कन्वर्ट करके आपको दिखाते हैं कंप्लीट फॉर्मूला। तो देखो कंप्लीट फॉर्मूला कैसा होगा, ये H हो गया, ये ये O हो गया, ये हो गया सी एच टू, ये सबसे पहले हो गया सी एच टू, फिर ये दूसरा सी एच टू, ठीक है, फिर ये तीसरा सी एच टू। अब ये देखो ये सी एच है, यानी यहाँ पे ये सी एच है और उसके साथ एक सी एच थ्री अटैच है। फिर ये सी एच आया फिर से, तो ये सी और एच हो गया, ये सी एच हो गया। ब्रैकेट का मतलब होता है कि वो एज अ ब्रांच है, इसको हम क्या कहते हैं, ब्रांच। और ये सी एच थ्री कहाँ पे ज्वाइंट होगा, इसके साथ नहीं ज्वाइंट होगा, ये जो है सी एच थ्री यहाँ पे ज्वाइंट नहीं होने वाला है, ये उसका जो मेन चेन का जो कार्बन है इसके साथ ज्वाइंट होगा, यानी यहाँ पे ज्वाइंट होगा, ये सी एच थ्री यहाँ पे ज्वाइंट होगा, ठीक है। तो अब इसका कंडेंस फॉर्मूला कैसे लिखेंगे, देखो ओ एच हो गया, अब सी एच टू कितनी बार है, देखो सी एच टू यहाँ पे सी एच टू आएगा, सी एच टू कितनी बार है, वन टू और थ्री, तो ये सी एच टू कितनी बार है, थ्री टाइम्स हो गया। अब ये क्या हो गया, सी एच और सी एच थ्री। अब यहाँ पे जरा देखो ये सी एच, ये सी एच और ये सी एच थ्री दोनों इसी के साथ अटैच है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं सी एच थ्री ट्वाइस। इस तरह हमने क्या किया, कंडेंस किया। अगर कभी-कभी आप डायरेक्टली नहीं लिख पाओ इसको, तो आप इसको कंप्लीट स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करो, फिर ये लिखो तो आपको इजी रहेगा। जैसे हमारे पास दूसरा क्वेश्चन क्या था, दूसरा क्वेश्चन ऐसा था कि भाई N triple bond C C H C triple bond N और यहाँ पे क्या आएगा ओ एच। तो यहाँ पे बहुत ही सिंपल है, देखो सी एन कितनी बार है, दो बार है, ठीक है, किसके साथ ज्वाइंट है ये, सी एच के साथ ज्वाइंट है, तो यानी ये सी एच जो है उसके साथ सी एन जो है वो दो बार है, और इसी सी एच के साथ क्या है, ओ एच ज्वाइंट है, तो मैं यहाँ पे ओ एच लिख दूंगा। तो ये स्ट्रक्चर हो गया उसका, कौन सा, कंडेंस फॉर्मूला। ये क्या हो गया, कंडेंस फॉर्मूला। अब देखो जरा, अब आते हैं हम बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर पे। अब हम दोनों के लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। तो बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर में सबसे पहले जरूरी क्या है कि आप कार्बन को देख लो, कितने कार्बन है जरा ध्यान से देखते जाना, one two three four five six. ये नहीं कैलकुलेट करेंगे क्योंकि ये साइड में है जिसको हम ब्रांच कहते हैं।
जिसको हम कहते हैं क्या, ब्रांच। ये ये जो है उसको हम कहते हैं मेन चेन कहते हैं। ये जो हमने ड्रॉ किया उसको हम कहते हैं मेन चेन। तो कार्बन की जो चेन है वो कितने कार्बन की है, one two three four five और सिक्स। तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, देखो वन, ये डॉट किया, one two three four five and six. The problem ये है, अब ये सिक्स कार्बन दो या one two three four five six, ठीक है। तो देखो यहाँ पे वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया, ये सिक्स हो गया। तो अब देखो जरा ध्यान से, टू और थ्री पे, टू और थ्री पे एक एक सी एस थ्री है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो एंड है उसको हम क्या समझेंगे, ये क्या है, सी एस थ्री। यानी अगर आप एक लाइन करते हो तो उसके एक एंड पे सी एस थ्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर हमें सी एस थ्री बताना है जो ब्रांच में है, तो उसकी ब्रांच को देखो, नंबर ऑफ कार्बन एटम भी लिख देता हूँ, one two three four five six, यानी टू और थ्री पे, टू और थ्री पे सी एस थ्री है, तो मैं यहाँ पे एक लाइन कर दूंगा इस तरह और एक लाइन यहाँ पे इस तरह कर दूंगा, तो ये हमारा बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर हो जाएगा। मैं रेड में बता देता हूँ जिससे आपको इजीली समझ में आएगा। ये हो गया और ये हो गया। आप कहोगे सर कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, बॉन्ड लाइन में हम कोई भी एटम्स नहीं लिखते, तो यहाँ पे अंडरस्टूड है ये कौन सा सी एस थ्री है, ऊपर लिखो कि नीचे लिखो एक ही बात है, पर जनरली पिक पे लिखते हैं। और ये सी एस थ्री कौन सा है, ये रहा, इसको कहते हैं क्या, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। चलो अब इसका आगे और आने वाला है, टेंशन मत लो। अभी इसको कैसे लिखते हैं वो अभी नॉमेनक्लेचर आपने नहीं सीखा है, जब भी आप नॉमेनक्लेचर सीखोगे तो और इसको अच्छी तरह आपको समझ में आ जाएगा। देखो अब यहाँ पे C H, C N twice और ओ एच, तो आपको यहाँ पे पूरे में देखो कार्बन कितने हैं, तो चेन के अंदर तो सिर्फ एक ही कार्बन, ये सी एन तो एक्चुअली एक ग्रुप है, सी एन एक्चुअली एक पूरा एक यूनिट है, तो उसको साइड में छोड़ देते, कार्बन तो सिर्फ एक है। अब उसके साथ सी एन कितने हैं, तो सी एन दो है, तो हम यहाँ पे बता देंगे सी एन दो है, ठीक है। और उसके साथ ज्वाइन क्या है, ओ एच। बट अपने को क्या लिखना था, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर लिखना था। बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर में कोई भी कार्बन एटम को नहीं बताते, ये जो कार्बन की चेन है हम उसको नहीं बताएंगे, तो यानी ये कंप्लीट बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर नहीं है। अब बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर कैसा होगा, देखो ये वन टू और थ्री, यहाँ पे क्या आएगा सी एन, यहाँ पे क्या आएगा सी एन, और यहाँ पे क्या आएगा ओ एच। आप कहोगे सर यहाँ पे कार्बन को क्यों बताया, क्योंकि ये कार्बन चेन का कार्बन नहीं है, इट्स एक यूनिट है, फंक्शनल ग्रुप है, एक आयन है, कोई सिंगल कार्बन की चेन नहीं है इस तरह, इसलिए। और यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे कार्बन हो सकता है, यहाँ पे क्या है, कार्बन है। तो ये उसका क्या हो गया, ये जो हमने नीचे ड्रॉ किया वो क्या है, उसका बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर, उसका क्या है, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। ओके, तो ये हो गया बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। तो मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, ठीक है, आप जरा ट्राई करो उसको सॉल्व करने के लिए कैसे करते हैं। मैं आपको उल्टा पूछने वाला हूँ इस बार, मैं आपको उल्टा पूछूंगा कैसे। तो जैसे मैंने यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है, ठीक है, इसको चलो थोड़ा सा, क्योंकि ये इसके बारे में अभी आपने पढ़ा नहीं है बेंजीन वेंजीन के बारे में, तो अपन थोड़ा सा थोड़ा सा इजी वाला ले लेते हैं। ये मैंने बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर किया है, आप लोगों को उसको मुझे convert in convert in complete and condense formula, दोनों में कन्वर्ट करके मुझे बताओ, कंप्लीट एंड कंडेंस्ड, फिर हम डिस्कस करेंगे। अपने आप ट्राई करो। तो स्टूडेंट्स आपने उसका condense formula bond line structure draw कर लिएगा, तो देखते हैं कैसे ड्रॉ किया है। देखो आपने कंडेंस फॉर्मूला में यहाँ पे सबसे पहले देखिए OH है, तो यहाँ पे मैं OH लिख लेता हूँ। अब CH2 कितनी बार है, देखो CH2 जो है वो तीन बार है, तो यहाँ पे CH2 जो है वो हम लिख लेंगे कितनी बार, तीन बार। अब ये CH, ठीक है, ये CH CH3 है, तो यहाँ पे लिख देंगे CH CH3, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। ये CH के साथ, अब यहाँ पे देखो ये CH के साथ CH3 भी ज्वाइंट है और ये CH3 भी ज्वाइंट है, तो हम यहाँ पे ये जो CH है उसके साथ दो CH3 joint है, तो यहाँ पे लिख देंगे क्या, ट्वाइस। ये हो गया हमारा क्या, कंडेंस फॉर्मूला। अब अगर बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है तो कैसे करेंगे, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर के लिए कैलकुलेट कर लेते हैं। देखो कितने हाई, कितने कार्बन है, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ये दोनों चेन के अंदर नहीं है। कैसे, तो जरा देखो यहाँ पे छह कार्बन है, तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, उसको पहले समझाने के लिए आपको कंप्लीट स्ट्रक्चर बता देता हूँ, फिर से पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर। तो देखो कैसे होगा, OH, ये हो गया CH2, ये हो गया CH2, ये हो गया CH2, ठीक है। ये जो CH है ये हो गया CH, और ये जो CH3 जो आपको दिख रहा है वो यहाँ पे इसके साथ ब्रांच में, इसको हम कहते हैं ब्रांच। ये जो है कार्बन की मेन चेन। फिर से आ गया CH और उसके साथ ब्रांच में क्या है, CH3, और अब ये जो CH3 जो ब्रैकेट के बाहर वो मेन चेन में है, यानी यहाँ पे इस तरह है।
This is also complete formula ये भी कंप्लीट फॉर्मूला है, ये भी कंप्लीट फॉर्मूला इसके अंदर ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, इसके अंदर कम इंफॉर्मेशन बॉन्ड को हमने ओमिट कर दिया। ठीक है, अब इसका हम क्या करेंगे? कंडेंस फॉर्मूला अब आप चेक कर सकते हो, देखो यहाँ पे कंडेंस फॉर्मूला अगर देखा आपने तो ये OH हो गया, ये C S three C H two हमें कितनी बार आ रहा है? तीन बार आ रहा है तो मैंने तीन बार लिख दिया। सी एच के साथ क्या है? सी एच थ्री यहाँ पे सी एच के साथ, इस सी एच के साथ ये रहा, देखो ये सी एच जो है, उसके साथ दो सी एच थ्री एक ये सी एच थ्री और ये भी एक सी एच थ्री ये भी एक सी एच थ्री तो अगर इसको बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर में बताना हो तो कैसे बताएँगे? तो हमारे पास कितने हाइट कितने कार्बन है? देखो one two three four five six chain में सिक्स कार्बन है तो जहाँ पे हम पॉइंट किया है वो एक कार्बन हो गया, वहाँ से ड्रॉ करेंगे टू टर्निंग पॉइंट पे कार्बन होगा two three four five and ये हो गया सिक्स टर्निंग पॉइंट पे कार्बन हो गया। अब ये ओ OH बताएँगे। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो नंबरिंग कर सकते हैं, जैसे one two three four five और सिक्स तो वन पे क्या है? वन पे क्या है? यहाँ पे ओ OH आएगा। वन पे क्या आएगा? यहाँ पे ओ OH और फाइव और सिक्स पे क्या है? सी एस थ्री है। देखो यहाँ पे फोर और फाइव पे क्या है? सी एस थ्री तो यहाँ पे नंबरिंग कर देता one two three four five और सिक्स फोर और फाइव पे सी एस थ्री है तो ये फोर के ऊपर सी एस थ्री ये फोर के ऊपर सी एस थ्री और ये फाइव के ऊपर सी एस थ्री तो ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं फिर से एक जैसा कलर यूज़ कर लेता हूँ, जिससे आपको कंप्लीट स्ट्रक्चर समझ में आएगा। ये फोर हो गया और ये फाइव के ऊपर स्ट्रक्चर हो गया। तो ये हो गया बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। ठीक है, यहाँ पे भी ये लिख लेते हैं रेड से तो ये हो गया कंप्लीट स्ट्रक्चर ओ एच क्योंकि हम जानते हैं जहाँ पे भी एंड होगा वो क्या होगा सी एस थ्री ओके दूसरा एग्जाम्पल मैंने जो दिया था, वो दूसरा एग्जाम्पल कौन सा दिया था मैंने आपको, वो देख लेते हैं। देखो, दूसरा एग्जाम्पल मैंने दिया था आपको N triple bond C C H triple bond triple bond N and O H ठीक है तो अब यहाँ पे देखो क्या कर रहे हैं। ये जो सी एच है, ये सी एच है, यानी यहाँ पे अगर आप देखो तो चेन के अंदर एक ही कार्बन, ये कार्बन तो ये इट्स अ फंक्शनल ग्रुप, एक पूरा यूनिट है। तो ये एक कार्बन आ गया, देखो इसको मैं इस तरह बता देता हूँ, आपको इजी रहेगा। सी एच हो गया, ये ओ एच हो गया, और इन दोनों के साथ क्या है, सी एन है। ये एक्चुअली कंप्लीट फॉर्मूला ही है, कंडेंस फॉर्मूला तो इसको ये ये जो है, ठीक है, ये उसका कंडेंस फॉर्मूला भी आप कह सकते हो।
ठीक है, क्योंकि ज्यादा इससे कोई कंडेंस नहीं हो सकता, ये सारे नेसेसरी इंफॉर्मेशन तो बतानी पड़ेगी। अब उसका बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर अगर हमें करना हो, ये कंडेंस फॉर्मूला हो गया। अगर हम बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर करना हो तो ये कार्बन हो गया, इस कार्बन के साथ तीन लोग ज्वाइंट है, ये बीच में कार्बन हो गया, ये सी एन, ये सी एन और ये क्या हो गया, यहाँ पे आ जाएगा क्या, ओ एच। तो this is what bond line structure. Okay students, तो इस तरह एग्जांपल हमने किए हैं bond line structure, how to represent organic molecules, उसके बहुत सारे मेथड हमने देखी। इसके आगे वाले लेक्चर को मिस मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। तो इसी तरह बने रहिए हमारे वीडियो के साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you very much students, good bye.